कुछ एक प्रश्न है जिन पे मैं आपके त्वरित जवाब चाहता हूँ। अभी करण जौहर का जिक्र कर रहे थे, we are against nepotism, both of us. कुछ नेता हैं, मैं उन पर आपकी राय चाहता हूँ, और इसलिए नहीं कि व्यक्ति महत्वपूर्ण है, पर वो व्यक्ति एक विचार या एक पॉलिटिकल फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए Bihar के आलोक में ये चुनाव हो रहा है, इसलिए Bihar के नेताओं की बात करेंगे। Pappu Yadav,
इसके क्या एक लाइन में जवाब देना है?
नहीं एक में दीजिए, पांच में भी दे सकते हैं।
Pappu Yadav बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन यही है कि उनका जो है, हाँ, बहुत बहुत मेहनत कर रही है, चाहे बाढ़ का मुद्दा हो, चाहे Bihar की कोई घटना हो, वो जो है एकदम जा कर के मुखरता से ज़मीन पे आपको काम करते हुए दिखाई देंगे।
उनकी जो जन अधिकार पार्टी है, जाप, कैंची चुनाव तो आप लोग कभी मंच या प्लेटफॉर्म या एजेंडा साझा
नहीं, हम लोग कभी मंच और प्लेटफॉर्म तो नहीं साझा किए हैं, लेकिन आ, मैं मेरे साथ जो उन्होंने किया है उसको मैं ज़रूर याद करता हूँ कि आ, मेरे पिताजी का जब देहांत हुआ था तो मेरे घर पे आए थे और जो है सांत्वना दिया था उन्होंने।
क्या किया?
और आपके दुख की घड़ी में कोई अगर आपके साथ खड़ा होता है उसको याद रखना चाहिए, और कोई इंसान अगर मेहनत कर रहा हो, कोई पार्टी अगर मेहनत कर रही है, उसको भी रिकॉग्नाइज करना चाहिए। वो पार्टी मेहनत कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। रही बात रही बात कि क्या होगा उनका और क्या क्या जो है वो करेंगे, तो मेरा मानना है कि उनका जो इतिहास है, ठीक है, उसके चलते बहुत सारे लोग जो हैं उनके साथ खड़ा होने में कंफर्टेबल महसूस नहीं करते हैं।
असदुद्दीन Owaisi, हम्म। जी,
तो मेरा मानना है कि भाई इतिहास तो सबके ऐसे हैं कि सब पे कुछ ना कुछ सवाल हैं, ठीक है।
इसलिए अजीत सरकार मर्डर और इन सब चीज़ों पे ज़्यादा बात नहीं।
अजीत सरकार का मर्डर या चंदू का मर्डर, ठीक है, ये गलत हुआ, उसके खिलाफ लड़ाइयाँ हुई, और वो जो है उस उस चीज़ के लिए जो लोग जिम्मेवार हैं उनको अपनी गलती भी माननी चाहिए और उनको जिम्मेवार ठहराया भी जाना चाहिए।
हम्म,
लेकिन किसी एक घटना को आधार बना करके जिंदगी भर के लिए और इतिहास की कोई एक चीज़ के लिए आने वाले पूरे भविष्य के लिए राजनीतिक डिस्कोर्स जो है उस पर निर्भर नहीं करेगा।
पूरा सब कुछ।
और मुझे लगता है कि ईमानदारी जो है ना इसमें ना यहाँ है नहीं कि आप एक जगह कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और दूसरे जगह जो है उछाल देते हैं।
चलिए अगले नेता की तरफ बढ़ते हैं, दूसरी जगह झुट्टे बोल देते हैं ऐसे।
हाँ
असदुद्दीन Owaisi, Bihar में एक लोग कह रहे हैं पॉलिटिकल फोर्स की तरह तरह उनकी पार्टी राइज कर रही है, विधानसभा का उपचुनाव भी जीती उनकी पार्टी।
नहीं, देखिए विधानसभा का उपचुनाव वो इसलिए जीत गए, फिर वही बात है जो बोले ना कि हम नेपोटिज्म के खिलाफ हैं, ठीक है, कई बार जनता इसको ले लेती है, कई बार जनता इसको नहीं लेती है।
हाँ।
तो वहाँ हुआ क्या कि कांग्रेस पार्टी के जो कैंडिडेट थे जीते हुए वो एमपी बन गए, और एमपी बनने के बाद जो है उन्होंने अपनी माताजी को टिकट दिया।
हाँ। हाँ,
तो लोगों के बीच में यही होता है, कई बार अंदर बाहरी का डिस्कोर्स चल जाएगा और कई बार अंदर बाहरी का डिस्कोर्स नहीं चलता है। जैसे बेगूसराय में लोग चला रहे थे कि कन्हैया बेगूसराय का, गिरिराज सिंह बाहर से आए हैं, ये डिस्कोर्स नहीं चला, लोग मोदी जी को देख रहे थे। कई बार ये चल जाता है तो बाहर के कैंडिडेट हार जाते हैं, कई बार परिवार का बाद का डिस्कोर्स चल जाएगा, कई बार नहीं चलता है। तो ये निर्भर करता है कि कौन सी शक्तियाँ उठा रही हैं।
तो आप कह रहे हैं ये फ्लूक था Owaisi की पार्टी का चुनाव जीतना।
मैं ये नहीं देखता हूँ कि जो है Bihar में बेस नहीं है, मैं नहीं देखता हूँ इसको, नहीं, मैं इसको नहीं देखता हूँ।
असदुद्दीन Owaisi की पार्टी का Bihar में क्या भविष्य है? कोई भविष्य नहीं है।
हालांकि बड़े बहुत सारे लोग ये बात कह रहे हैं कि नहीं वो वोट काटेंगे और जो है ये नहीं होना चाहिए।
Owaisi नाराज़ होते हैं, कहते हैं ये हर बार हम पर ही ओनस क्यों दिया जाता है वोट कटवा, फिर तो कोई पार्टी ना बने, सबको वोट कटवा कह दीजिए।
हाँ मैं मैं भी ये कहता हूँ, मैं भी ये कहता हूँ कि कोई भी पार्टी, कोई भी व्यक्ति कहीं जाकर के देश में चुनाव लड़ सकता है, ठीक है।
जी।
आप ये कहकर कि ये उसका वोट काटेगा, ये उसका वोट काटेगा, उसका चुनाव लड़ने का अधिकार है, उनको लड़ने दीजिए। और जनता को इतना बेवकूफ़ लोग क्यों समझते हैं, मुझे ये समझ में नहीं आता है।
Mukesh Sahni
Mukesh Sahni जो है पिछले लोकसभा में भी जो है मेहनत कर रहे थे काफ़ी, फिर बाद में जो उपचुनाव हुआ,
गठबंधन में रखेंगे कि नहीं आरजेडी के साथ जो बात चल रहा है?
हम थोड़ी डिसाइड करें।
अरे वो तो आरजेडी तो यही कह रही है कि भाई या तो Mukesh Sahni और आरएलएसपी को रख लें या लेफ़्ट को रख लें।
हाँ तो वो आरजेडी देखिए जाने वाले तय करेंगे।
आप लोग अलायंस नहीं करेंगे कभी वीआईपी के साथ, उनकी पार्टी के साथ?
नहीं नहीं, हमारी कभी अलायंस नहीं हुई है, ठीक है, क्यों नहीं करेंगे?
करेंगे, मैंने पूछा। कर सकते।
को, कोई किसी के साथ अलायंस कर सकता है।
आरएलएसपी, उपेंद्र Kushwaha,
आरएलएसपी देखिए, गैर भाजपा जितने भी दल हैं, हाँ हाँ हाँ, तो लेकिन भाजपा वही है, भाजपा पॉलिटिक्स का एपी सेंटर है इस देश में अभी,
पर वो तो पहले भाजपा में थे, नीतीश से नहीं पटी तो आपके पाले में आ गए। तो आप कह रहे हैं जो उनके खिलाफ होगा आप उसके साथ जा सकते हैं।
क्योंकि वो हमारे खिलाफ हैं, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है।
अच्छा, दुश्मन का दुश्मन दोस्त।